हम लोग इत्वार के दिन सब लोग दिल्ली के लोग बैठ के तै करते हैं कि लॉकडाउन को आगे बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना बढ़ाना है तो कितना बढ़ाना है अभी जो मौजूदा लॉकडाउन है वो कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है आज फिर से हम सब दिल्ली के लोगों को टै करना है कि लॉक्डाउन बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए अनलॉक होना चाहिए नहीं होना चाहिए हम सब लोगों को मिलके ये टै करना है अप्रेल के महीने में जब ये सेकंड वेव पूरे देश के अंदर आई थी, इतनी खतरनाक वेव थी दिल्ली सबसे पहला राज्य था जिसने हम सब लोगों ने ये देखा कि ये वेव बहुत खतरनाक है और सबसे पहले लॉक्डाउन देश के अंदर दिल्ली में लगाया गया उस वक्त ऐसा लग रहा था जब ये वेव आई थी और इतनी तेजी से केसे बढ़ रहे थे कि पता नहीं ये वेव कितने दिन चलेगी इस वेव से जीत पाएंगे नहीं जीत पाएंगे कैसे होगा क्या क्या होगा लेकिन एक महीने के अंदर 20 अपरेल को हम लोगोंने लॉक्डाउन लगाया था लग बग एक महीने के अंदर आप सब लोगों के दिल्ली के लोगों के अनुशासन और दिल्ली के लोगों की महनत और संघर्ष की वज़े से आज कोरोना की ये वेव जो कि सबसे खतरनाक थी अभी तक ये कमजोर होती नजर आ रही है मैं ये नहीं कहूंगा कि हमने युद्ध जीत लिया है अभी काफी बाकी है लेकिन अब हम ऐसा लग रहा है कि इसके उपर काबो पाते हुए नजर आ रहे हैं अप्रेल के महीने में एक दिन ऐसा आया था जब संक्रमंदर 36 प्रतिशत पहुँच गई थी यानि कि 100 लोगों के हम टेस्टिंग करते थे तो 36 लोग उसमें पॉजिटिव मिलते थे पिछले 24 घंटे का मैं आपको आकड़ा बताऊं तो ये संक्रमंदर धाई प्रतिशत के भी नीचे चली गई है यानि कि अब 100 लोगों की हम टेस्टिंग करते हैं तो उसमें धाई लोग संक्रमित पाई जाते हैं और साड़े सत्तानवे लोग ठीक पाई जाते हैं इसका मदर संक्रमन काफी कम हो गया दिल्ली के अंदर अप्रेल के महीने में एक दिन ऐसा था जब 28,000 केस एक दिन में आये थे 28,000 पिछले 24 घंटे में 1600 केस पाई गई हैं दिल्ली के अंदर 28,000 से 1600 तो दिल्ली के अंदर करोना की रफ्तार काफी कम हुई है पिछले एक महीने में कई सारी समस्याँ आई उन सारी समस्याओं का हम सब लोगों ने मिल के मकाबला किया दिल्ली के 2 करोड़ लोगों ने एक परिवार की तरह मिल के मुकाबला किया खास कर oxygen की बहुत बड़ी समस्या आई थी लेकिन सब ने मिलके इसमें सब का सहयोग मिला दिल्ली के लोगों ने केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोट ने दिल्ली हाई कोट ने सब ने सहयोग किया और oxygen की समस्या का भी समधान निकला अब वैक्सिन की बड़ी प्रॉब्लम आ रही है वैक्सिन की बहुत कमी महसूस हो रही है लेकि मुझे विश्वास है जैसे हमने बड़ी-बड़ी समस्याओं का समधान किया है ऐसे वैक्सिन की समस्या का भी समधान निकलेगा हम मिलके निकालेंग कई कई दिनों से घर नहीं गए हैं, उन्होंने जबरदस्त काम किया, इन में से कुछ डॉक्टर्स और नर्सेज शहीद भी हो गए, उनकी शहादत को मैं पूरे दिल्ली के सभी लोगों के तरफ से सलाम करता हूं, हम कर्जदार हैं उनके, उनका कर्ज हम नहीं चुक्ता कर सकत हैं, लेकिन फिर भी दिल्ली सरकार उनके परिवार को मदद करने के लिए एक एक करोड रुपए की राशी देती है, आप लोग देख रहे होगे, मैं रोज किसी ना किसी के घर जाता हूं, ऐसे किसी व्यक्ति, ऐसे किसी डॉक्टर, नर्स, या ऐसे किसी के घर जो शहीद हो पूरा नहीं हुआ है, और अभी भी हजार से जादा केस आ रहे हैं, तो पिछले 24 घंटों में, मैंने खूब लोगों से पूछा, क्या करना चाहिए, जो भी निरने होगा, हम मिल के लेंगे, दिल्ली के लोग मिल के निरने लेंगे, तो एक आम राए ये बन रही है लोगों कि, कि एक हफ़ते के लिए लोगडाउन और बढ़ा देना चाहिए, क्योंकि अभी अगर लोगडाउन खोल दिया, और जो कुछ हमने पिछले एक महिने की इतनी कड़ी मेहनत, संघर्ष और त्याग की वज़े से पाया है, कहीं वो खतम ना हो जाए, तो सब की आम राए ये है कि, एक हफ़ते के लिए और लोगडाउन खोल देना चाहिए, तो दिली सरकार ने ये निरने लिया है कि, एक हफ़ते के लिए लोगडाउन और बढ़ाया जा रहा है, अगले सोंगवार 31 तारीख की सुबह 5 बेजे तक के लिए लोगडाउन बढ़ाया जा रहा है, अगर केसिज के घटने का सिलसिला इसी तरह से जारी रहा अगले एक हफ़ते भी मैं आप सब लोगों से अपील है निवेदन है जैसे आपने अभी तक सहयोग किया आपने अभी तक कठोर अनुशासन का पालन किया, lockdown को follow किया, इसी तरह से आप आगे भी जारी रखेंगे, करोना के नियमों को आगे भी follow करेंगे, अगर इसी तरह से cases के कम होने का सिलसला जारी रहा, तो 31 तारिक से फिर हम unlock की प्रक्रिया चालो करेंगे, एक दम से unlock करना ठीक नहीं रहेगा, तो वो भी धीरे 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 कुछ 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 गती विधियों को 31 तारिक से फिर हम खोलना चालो करेंगे, लेकिन अभी सब की राय के मताबिक, मैं दिल्ली के लोगों की राय के मताबिक, एक हफ़ते के लिए हम लोग लुग डॉण और बढ़ाने जा रहे हैं, इस वक्त हमारी सबसे टॉप प्रायरिटी है कि किस तरह से दिल्ली के दो करोड लोगों को वैक्सिन जल्द से जल्द लगाई जा सके हमने दिल्ली में सारी विवस्था बना लिए कि तीन महिने के अंदर दिल्ली के सब लोगों को हम वैक्सिन लगा सकते हैं लेकिन वैक्सिन की कमी है पूरे देश के अंदर कमी है कहा जा रहा है कि तीसरी वेव आएगी तीसरी वेव आएगी हमें तीसरी वेव का पूरी शिद्दत के साथ तैयारी करनी है तो हमारी पहली प्राथमिक्ता तो ये है कि वैक्सिन लग जाए अगर वैक्सिन लग गई तो शायद तीसरी वेव ना आए अगर वैक्सिन सब को लग गई तो शायद तीसरी वेव से हम लोग बच सके तो एक तरफ तो हम सब को वैक्सिन लगाने की तैयारी कर रहे हैं जल्द से जल्द लगाने की तैयारी कर रहे हैं सब के सामने कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी हो सके केंदर सरकार से दूसरी कमपनियों से कमपनियों से भी सबसे मैं खुद बात कर रहा हूं जितनी विदेश बजट खर्च करना पड़े दिल्ली के लोगों के लिए वैक्सिन लाने के लिए हम खर्च करने के लिए तयार हैं कहीं से दिल्ली के लोगों के लिए अपने लोगों के लिए वैक्सिन मिल जाए तो एक तरफ हमारी ये तयारी चल रही है और दूसरी तरफ खोदाना खासता त तो हम उसकी सारी तैयारियां कर रहे हैं कितने बेड जरूरत पड़ेगी कितने और आई सीउ बनाने की जरूरत है कितनी और ऑक्सीजन की जरूरत है ऑक्सीजन टैंकर खरीदने की जरूरत है ऑक्सीजन के स्टोरेज टैंक बनाने की जरूरत है यह सब तैयारियां वो भी साथ साथ चल रही है